ध्यान के संबंध में एक घटना का उल्लेख करने के पश्चात हम दूसरे विषय पर चर्चा करेंगे। गुरुदेव जी के संरक्षण में pryagraj में, तब ALLAHABAD कहा जाता था, जब पहली बार ध्यान शिविर का आयोजन किया गया यहाँ PRITAM NAGAR के हाल में, तब उसमें केवल आश्रम में रहने वाले संत साधक ही भाग लिए थे। एक साल के पश्चात जब दूसरी बार आयोजन हुआ तब उसमें आश्रम के संत साधक तो थे ही, और बाहर से कुछ गृहस्थ भक्त भाग लिए थे। शिविर समाप्ति के पश्चात आश्रम से जुड़े हुए एक सज्जन जो उसी कॉलोनी में रहते थे जहां हमारा लोगों का आश्रम है, उन्होंने गुरुदेव जी से कहा कि आप साधु महात्मा लोग ये आँख बंद करके बैठे रहते हो, ये तो ठीक है, आप लोगों के पास तो कोई काम काज नहीं है, लेकिन ये गृहस्थों को बुला करके आप आंख मूंद कर बैठाते हो, उनका समय बर्बाद करते हो, ये ठीक नहीं है। ये ध्यान मान केवल साधुओं के लिए है, गृहस्थों के लिए ये ठीक नहीं है, उनका समय बर्बाद करना है। अभी ढंग से कह रहे थे तो उसमें अब गुरुदेव जी कहते क्या, कुछ कहे फिर मौन रह गए। बात आई गई। फिर उसके एक साल पश्चात जब तीसरी बार फिर ध्यान शिविर का आयोजन हुआ तो वो सज्जन भी आने लगे शिविर में रोज, और 2-2 घंटा सुबह शाम बैठने लगे। शिविर समाप्त हो गया।
फिर वो उससे प्रभावित हुए और अपने घर में सुबह शाम ध्यान करने लगे। फिर तब आकर आश्रम में गुरुदेव जी से कहा कि गत वर्ष मैंने आपके सामने ध्यान शिविर का खंडन करके बहुत गलत किया था। अब इस साल के शिविर में मैं सुबह शाम 2-2 घंटे 4 घंटे भाग लिया, घर में भी अभ्यास कर रहा हूँ, मुझे इतना फायदा हुआ है, मेरा मन बड़ा शांत हो गया, मेरे बीपी भी घट गए और तमाम हुआ। ये तो हर गृहस्थ को करना चाहिए सुबह शाम। जब किसी काम को न किए रहो तो लगता है कि ये बेकार है, जब करो और मन लगा करके करो, PREM पूर्वक, और कुछ लंबे समय तक करो, तब उसका लाभ दिखाई पड़ता है। इसलिए हर वह व्यक्ति, चाहे साधु हो, गृहस्थ हो, स्त्री हो, पुरुष हो, कोई भी हो, जो मानसिक तनाव, मन का क्लेश आदि से बचना चाहता है, उसे प्रतिदिन घंटा 2 घंटा ध्यान का अभ्यास अवश्य करना चाहिए। कहा जा सकता है समय कहाँ है इतना, बात तो सच है, गृहस्थ हैं, गृहस्थी गृह कार्य नाना जंजाला कहा जाता है, बहुत सारे काम होते हैं। तो उसमें से ऐसा करो, 15-20 मिनट अखबार पढ़ना कम कर दो, आधा घंटा टीवी देखना बंद कर दो, आधा घंटा मोबाइल को बंद कर दो, बस इतना समय निकल आएगा, फिर शिकायत नहीं होगी। समय हर किसी के पास है, करना चाहे तब। अब हम दूसरी चर्चा करेंगे। हर जागरूक व्यक्ति यह जानता है, अब तो जागरूक क्या क्या हर व्यक्ति जानता है कोरोना महामारी की कृपा से कि शरीर की इम्यूनिटी पावर, रोग प्रतिरोधक क्षमता, रेजिस्टेंस पावर जितना अधिक मजबूत होता है, शरीर में रोगों का आक्रमण उतना कम होता है और कोई रोग भी है भी तो जल्दी से ठीक हो जाता है। इसलिए हर व्यक्ति को अपने शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाकर रखने की आवश्यकता है बीमारियों से बचने के लिए। तो जैसे शरीर में रोग न लगने पाए और रोग है तो उससे जल्दी छुटकारा मिल जाए, इसके लिए रेजिस्टेंस जो पावर है, रोग प्रतिरोधक क्षमता, इसको अधिक से अधिक मजबूत करने की आवश्यकता है। वैसे ही बाहर की घटनाएं मन को प्रभावित न करे, मन दुखी न हो, और यदि कोई दुख है तो उस दुख से बचने के लिए दुख प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने की आवश्यकता है। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता से परिचित हैं, किंतु मन की दुख प्रतिरोधक क्षमता से परिचित थोड़े लोग हैं। वो भी हैं जो स्वाध्याय साधना पर ध्यान देते हैं। दोनों सिस्टम, दोनों क्षमताएं मजबूत कैसे बने, ये समझने की बात है। पहले शरीर से ले लें। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत कैसे बनी रहे, इसके लिए कुछ बातों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। सबसे पहले अपने खान पान पर सुधार करो।
अनेक लोग कहते हैं, उनका कहना सही भी है, ऐसा प्राणायाम करोगे तो ये एक्सरसाइज करोगे तो ढंग से करोगे तो शरीर में ये बीमारी नहीं होगी, वो बीमारी नहीं होगी, ये बीमारी है तो दूर हो जाएगी। अच्छी बात, कहना गलत नहीं है, लाभ होता है, बीमारियां ठीक होती हैं। लेकिन कोई भी एक्सरसाइज, कोई भी प्राणायाम या कोई भी योगिक क्रिया आप करें, जब तक खान पान पर संयम नहीं होगा, जिह्वा स्वाद पर संयम नहीं करोगे, कोई प्राणायाम, यौगिक क्रिया या कुछ भी आपको लाभ नहीं पहुंचा पाएगा। जो करते हैं करें, किंतु सबसे पहले खान पान पर संयम रखें। एक एक घंटा प्राणायाम करते हैं और एक्सरसाइज भी करते हैं, दौड़ भी लगाते हैं, और शाम होते होते पहुंच जाते हैं ठेले पर पानी पूरी और चाट खाने के लिए। हो गया काम। देहात वालों का तो कम, और शहर वालों का जाकर देखो पता चलता रहता है। जितने प्रकार के फास्ट फूड हैं, डिब्बा बंद चीजें, उनको कम से कम खाओ। और कुछ चीजें जिनका मैंने नाम ही सुना है, देखा नहीं है आज तक, ये चाउमीन और बर्गर और पिज्जा, ये तो खाना ही बंद करो। खाली नाम सुना है इनको, मैं देखा नहीं हूँ अभी तक। होता क्या है इसका? इस स्वास्थ्य के लिए अहितकर हैं। जितना आप घर की बनी चीजें खाओगे उतना स्वस्थ रहोगे। और आप सब गुजर चुके हो इस अनुभव से। कितने डॉक्टर्स हैं, हॉस्पिटल भी बहुत सारे हो गए हैं, प्राइवेट क्लिनिक भी बहुत सारे खुल गए हैं, गांव में भी अनेक डॉक्टर हैं। आज जा करके देखो, कोई हॉस्पिटल खाली नहीं है, सब हाउसफुल है।
चाहे जिस विभाग में जाकर देखो, ENT में जाकर देखो, आर्थोपेडिक्स वाले में जाकर देखो, हार्ट रोग वाले में जाकर देखो, कैंसर में जाकर के देखो, कोई विभाग ऐसा नहीं है जहां बेड खाली हो, भीड़ है लोगों की। क्लिनिकों में जाकर देखो, लाइन है लगी ही सुबह शाम मरीजों की। कैसी कैसी बीमारियां। ये 5-6 महीने तक लॉकडाउन लगा था, सारे के सारे हॉस्पिटल खाली थे, सारे सारे डॉक्टर चुपचाप बैठे थे। कहाँ गई थी बीमारियां सब? कोरोना से डर कर चली गई थी क्या? आप घर का बना खाना खा रहे थे, इसलिए बीमार आपको न जुकाम हो रहा था, न सर्दी हो रही थी, न खांसी, न बुखार। और जैसे ही लॉकडाउन हटा, बाहर के घर के खाने से उब गए, जीभा देवी छटपटा रही थी इस चाट खाने के लिए, होटल खाना खाने के लिए मिर्च मसाला, फिर हॉस्पिटल भर गए, सारे डॉक्टरों को काम मिल गया। अब तो ये एक सज्जन कह रहे साहब ऐसी बात नहीं है, हम अपने लिए थोड़े खाते हैं, यदि संयम से खाएं बेचारे सारे डॉक्टर भूखे मर जाएंगे, उनको भी तो पेट पालना है ना। और डॉक्टरों का परिवार पालने के लिए हम लोग खाते पीते ही है। भैया डॉक्टर अपना काम कर, अपना परिवार पाल लेंगे और धंधा करके, पहले अपने आप को स्वस्थ तो रखो। सादा भोजन खाओ, थोड़ा कम खाओ, संतुलित खाओ, प्रेम से खाओ। ऋग्वेद में एक बात आती है, बहुत बढ़िया बात है, श्लोक इस समय याद नहीं आ रहा है। अन्न को तुम खाते हो या अन्न तुमको खाता है? जरा सोचो। यदि आप सुपाच्य, संतुलित, सात्विक भोजन सिर्फ भूख मिटाने के लिए खा रहे हो, जीने के लिए खा रहे हो, तो अन्न को आप खा रहे हो। और जब जीह्वा स्वाद में पड़ करके खूब मिर्च मसाला, तेल, घी और खटाई मिठाई खा रहे हो, तो अन्न आपको एक दिन खा जाएगा।
और यही हो रहा है आज। आदमी अन्न नहीं खा रहा है, अन्न ही आदमी को खा रहा है। जो अन्न अमृत है वो जहर बनता चला जा रहा है। अपने स्वास्थ्य पर तो ध्यान दो। सात्विक खान पान, यदि आप साधना भी करते हो, साधक चाहे कोई हो, चाहे आश्रमों में रहने वाले हों, चाहे घर में ही रहने वाले हों, चाहे साधक साधिका कोई भी हो, साधना का काम करने वाले लोग सब साधक हैं। जिह्वा स्वाद के चक्कर में जो पड़ेगा वो कभी साधना का आनंद नहीं ले सकेगा। खट्टा मीठा चरफरा जिभ्या सब रस ले, चोरों कुतिया मिल गई को अब पहरा दे। सदगुरु KABIR की साखी है। जिह्वा देवी खट्टा मीठा चरफरा सबका आनंद ले रही है, चोर और कुतिया दोनों एक साथ मिल गए तो पहरा कौन देगा? और साधक लोग ललचा रहे हैं मिर्च मसाला खाने के लिए, तो औरों की भी बात क्या है। इसलिए संतुलित सुपाच्य युक्त आहार विहार से युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखः। गीता में कहा गया है युक्त आहार विहारस, आहार और विहार युक्त हो, संतुलित हो, न बहुत कम न बहुत ज्यादा। इसके साथ साथ आपको श्रमशील बने हो रहना होगा, परिश्रमी। लेकिन परिश्रमी होने का अर्थ रात दिन दौड़ते नहीं रहना है, निकम्मा बन करके बैठ जाना बहुत गलत, अपने साथ दुश्मनी करना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं, चाहे वो गृहस्थी में हो चाहे विरक्ति में हो, आदमी तो आदमी है, जो सेवा का काम करने से बहुत घबराते, बहुत घबराते हैं। दो चार दिन भोजन बनाना हो जाए तो लगता है कि इससे अच्छा तो फांसी चढ़ना होगा। कुछ बर्तन मांजना हो जाए तो फिर बहुत घबरा जाएंगे। साधना क्या करेंगे ये लोग?
इसलिए शरीर को उतना थकाओ, चाहे चल करके थकाओ, दौड़ करके थकाओ, व्यायाम करके थकाओ, कुछ तो थकाओ शरीर को। पसीना निकलना चाहिए एक बार। और एक बात और याद रखो, ये जितने जवान लोग बैठे हुए हैं, जिनके भी जवानी प्रारंभ हो रही है या प्रारंभ हो चुकी है, याद रखो, चाहे काम तो करना पड़ेगा, और काम करने में पसीना आता, शरीर थकता है और आदमी को ये पसंद नहीं है। लेकिन याद रखना होगा, जो आदमी जवानी में पसीना बहाने से डरता है, बुढ़ापा में उसे आंसू बहाना पड़ता है। बुढ़ापा में आंसू ना बहाना पड़े, इसलिए जवानी में पसीना बहा लो, अन्यथा रोने के अलावा कुछ बचेगा नहीं। परिश्रमी बनो, सात्विक खान पान हो, सादा तो पांच समय के अनुकूल, शरीर से परिश्रम, और इसके पश्चात सकारात्मक सोच, ये खास जरूरी है। और भोजन में आप कितना संयम करते हो, काम धाम सेवा में आप कितना मन लगाते हो, उससे ज़्यादा जरूरी है और महत्वपूर्ण है कि सोचते कैसे हो। मन प्रतिक्रिया में तो नहीं पड़ता है। किसी ने थोड़ी सी अनसुहाती बात कह दी, प्रतिक्रिया शुरू हो गई, अब रात रोज सोच रहे हो, शरीर स्वस्थ कहाँ रहेगा, मन ही बीमार बना हुआ है। जितने ईर्ष्या, द्वेष, घृणा, बैर विरोध की बातें सोचोगे, उतना ही रोगी दुखी बने रहोगे। कोई हो जो आदमी अत्यधिक लोभी होगा, लोभ लोभ, अत्यधिक लोभी, अत्यधिक कंजूस, अत्यधिक ईर्ष्यालु, अत्यधिक क्रोधी, अत्यधिक काम वासना में डूबा हुआ आदमी न तन से स्वस्थ रहेगा न मन से स्वस्थ रहेगा। अपने साथ दुश्मनी करना है। और जो नकारात्मक सोच रहा है, अपने साथ दुश्मनी कर रहा है, कहां से आपकी क्षमता मजबूत रहेगी? नकारात्मक सोच जैसा जहर दुनिया में आज तक कहीं बना ही नहीं है। जब हमारे मन में अत्यधिक ईर्ष्या की भावना आती है, क्रोध की भावना आती है, द्वेष की भावना आती है, लोभ, कंजूसी आदि की भावना आती है, हमारे शरीर के अंदर में जो ग्लैंड्स हैं वहां से जो स्राव होता है अत्यधिक दूषित हो जाता है। फिर चाहे कुछ भी खा लो, न तन स्वस्थ रहेगा न मन स्वस्थ रहेगा। इसलिए ये भी ध्यान दो, जिस समय आपके मन में बहुत गुस्सा हो, क्रोध से किसी से झगड़ा करके एकदम गुस्सा से मन भरा हुआ, किसी बात को लेकर किसी व्यक्ति के लिए आपके मन में भयंकर ईर्ष्या हो या कुछ हो, उस समय भले भूखे रह जाओ, खाना मत खाओ, क्योंकि जो खाओगे वो जहर बनेगा। जब मन शांत हो, संतुलित हो, प्रसन्नता से भरा हुआ हो, उस समय सूखी रोटी खाओगे तो अमृत का काम करेगी। इसलिए अपनी सोच सुधारने की आवश्यकता है। सुखी जीना है तो तन से भी और मन से भी स्वस्थ रहना है तो हमेशा अच्छे विचारों में मन को लगा करके रखो। किसी के लिए भी नकारात्मक, द्वेष, ईर्ष्या आदि बात न सोचो, चाहे वो निकट वाले हों चाहे दूर वाले हों। इस बहुत साधारण सी बात है, दवाई की आवश्यकता नहीं है। जब हम अपने शरीर के सिस्टम को बिगाड़ डालते हैं तब बाहर की दवा की आवश्यकता होती है।
शरीर और मन दोनों का सिस्टम संतुलित है, दवा की आवश्यकता कम से कम पड़ेगी। एक्सीडेंट हो गया, कुछ ऐसे हो गया तो जरूरत बड़े पड़ सकती है। जुकाम, सर्दी, बुखार, हल्की हरारत, इनमें तो दवा खाना ही नहीं चाहिए। रेस्ट करो, खान पान पर संयम कर लो, अपने आप 2-4 दिन में ठीक। एक डॉक्टर कहा करते थे, गुरुदेव जी के पास आते थे बहुत पहले, कहा करते थे, साहब जी यदि किसी को जुकाम हो जाए, सर्दी हो जाए, हल्का बहुत बुखार हो जाए, वो दवाई करता है तो एक ही सप्ताह में उसके सारे रोग दूर हो जाएंगे। और दवाई नहीं खाएगा तो 7 दिन लग जाएगा। दवा खाओगे तो एक सप्ताह लगेगा और नहीं खाओगे तो 7 दिन में ठीक हो जाओगे। अब कैसे लोग ठीक करना चाहते हो? जल्दी से तो एक सप्ताह ठीक होना चाहते हो दवा खाओ। अब ये केवल कहावत नहीं है, अनुभव की बात है। बचो अब इस सबसे। मैं ये कह रहा था, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बनाने के लिए इम्यूनिटी सिस्टम संतुलित, इसके लिए आप खान पान पर ध्यान दें, मेहनती बने और सकारात्मक सोच के धनी बने। अब आते हैं दुख प्रतिरोधक क्षमता, ये कैसे बढ़े। दुख के अवसर नहीं आएंगे ऐसा नहीं है। कोई निंदा करेगा, कोई अपमान करेगा, कोई गाली देगा, परिवार में किसी की मौत हो सकती है, व्यापार में घाटा हो सकता है, शरीर में बड़ी बीमारी हो सकती है, तमाम बातें आएंगी। जीवन एक रस तो है नहीं। अब इन सारी परिस्थितियों में गुजरते हुए दुख से कैसे बचें? गीता में एक श्लोक है, उसकी एक पंक्ति है, दुख संयोग वियोगम योग संगीतम। योग क्या है? दुख के संयोग का वियोग हो कर देना।
दुख का वियोग नहीं कहा रहा है गीताकार, दुख के संयोग का वियोग। किसी ने गाली दे दी, किसी ने निंदा कर दी, किसी ने अपमान कर दिया, किसी ने कोई चीज बिगाड़ दी, काम बिगाड़ दिया, दुख का संयोग तो हुआ। जोड़ो मत अपने आप को उससे। उसका मन गाली देने का था, गाली देकर उसे खुशी मिल गई, मैं क्यों दुखी हूं? बस सोच लो, दुख खत्म। जब जोड़ लगे उन्होंने मुझे गाली दी, वो मुझे क्या समझता है। गाली स्वीकार मत करो। गाली से दुखी हम तभी होते हैं या निंदा अपमान से दुखी तभी होते हैं जब उसको स्वीकार करते हैं। स्वीकार मत करो। वो कहानी याद करो, कहानी कहो, घटना कहो, जो भी हो। तथागत बुद्ध कहीं जा रहे थे, एक गांव से गुजर रहे थे। गांव के कुछ लोग उनके विचारों से क्षुब्ध थे। सुने कि इसी रास्ते से बुद्ध जा रहे हैं, आगे रास्ते पर सामने मिल गए और गालियों की बौछार करने लगे। बुद्ध चुपचाप खड़े सुनते रहे। अब एक तरफ से कोई गाली कहां तक देगा, कब तक देगा? बुद्ध की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं, चुपचाप शांत खड़े हैं। जब वो लोग गाली देते देते थक गए, तब थक चुप हो गए। तब बुद्ध ने कहा, क्या अब मैं आगे जा सकता हूं? तो लोगों ने कहा, हमारी गाली का क्या हुआ? वो तो गाली दे रहे थे। अब बुद्ध को इस तरह बुद्ध ने कहा, क्या अब मैं आगे जा सकता हूं? तो उन्होंने कहा, हमारी गालियों का क्या हुआ? बुद्ध ने कहा, आपकी गालियों का बात ऐसी है, अभी मैं रास्ता चलते पीछे गांव से आ रहा हूं, तो वहाँ के लोग, बहुत से लोग आए, मेरा बहुत सम्मान किए और मुझे भेंट में देने के लिए बहुत सारी चीज़ें लाए थे, मुझे भेंट दिए भी सब। लेकिन उन लोगों ने भेंट में मुझे जो चीज़ें दी, मुझे उनकी आवश्यकता नहीं थी, मैंने वो चीज़ें नहीं ली। तो आप बताएंगे कि वो चीज़ें किसकी होगी, कहाँ रहेगी, किसके पास? तो उन लोगों ने कहा ये भी कोई पूछने की बात है? अरे उन्होंने आपको भेंट दी, आपने स्वीकार नहीं किया, चीज़ें नहीं ली, तो जिन्होंने भेंट दी वो चीज़ उनके पास ही रह गई, वो चीज़ उनके उनके ही रह गई। बुद्ध ने कहा आप लोग बहुत समझदार आदमी हो, उन्होंने मुझे चीज़ सम्मान में भेंट में चीज़ें दी, मैंने वो चीज़ें नहीं ली, उनके पास रह गई। आपने गाली दिया, मैंने नहीं ली, अब किसके पास रहेगी गाली? स्वीकार ना करो, बस खत्म। लेकिन हमारा अहंकार आड़े आ जाता है। देखो उन्होंने गाली दी और तुम चुप रह जाओगे ना, तब और गाली देंगे वो। अरे उन्होंने गाली दी तो तुम तो 10 गाली दो, परिणाम क्या होगा? KABIR साहब की साखी याद करो। दुख से बचना है, झगड़ा से, विवाद से बचना है तो जो तो को कांटा बुए ताही बोए तो फूल, तो को फूल को फूल है वाको है त्रिशूल। जो तुम्हारे रास्ते में कांटा बो रहा है तुम उसके रास्ते में फूल बो, तुम फूल बोओगे तुम्हें फूल मिलेगा, वो कांटा बो रहा है उसे त्रिशूल मिलेगा। तुम क्यों उलझ जाते हो? गाली देने वाले, निंदा करने वाले से प्रेम से भी बात कर लो, दुख कहाँ होगा? एक सज्जन कह रहे थे, साहब वो जमाना गया। KABIR साहब ने वो जमाना जब आज से 600 साल पहले बात कही थी, जो तो को कांटा बोवे ताही बोए तो फूल, तो को फूल को फूल है वाको है त्रिशूल। यार अब ये काम नहीं चलेगा साहब। तब कहा गया कि क्या करना होगा, तब काम कैसे करना चलेगा? उन्होंने कहा साहब रास्ता बदलना होगा। कि कैसे? जो तो को कांटा बोए ताही बोए तू भाला, वो साला भी सब समझेगा पड़ा किसी से पाला।
तो मामला गड़बड़ा जाएगा, ये तो और दुख बढ़ाना हो जाएगा। बात गीताकार कहते हैं, दुख संयोग वियोगम योग संगीतम, दुख के संयोग का वियोग कर देना। अपने मन को इतना मजबूत बनाना होगा कि कोई भी गाली, कोई भी निंदा, कोई भी अपशब्द हमारे मन को बेध ना सके, प्रभावित ना कर सके। ठंडी का मौसम आता है, सर्दी परेशान करती है, तो सर्दी से बचने के लिए हम स्वेटर पहन लेते हैं, कोट पहन लेते हैं, कंबल ओढ़ लेते हैं। क्या होता है फिर? क्या वो कंबल गर्म है? क्या स्वेटर में गर्मी है? गर्मी न स्वेटर में है न कंबल में है, गर्मी आपके शरीर में है। तो शरीर में गर्मी है तो हम कंबल या स्वेटर, कंबल क्यों ओढ़ते हैं, स्वेटर क्यों पहनते हैं? होता इतना ही है। जब हम कंबल स्वेटर पहन लिए तो बाहर की जो ठंडी हवा है शरीर तक नहीं पहुंचती, कंबल हमारा उसको बाहर रोक देता है, स्वेटर बाहर रोक देता है, गर्मी शरीर से अपने आप निकल आती है, तब गर्मी लगती है। बस इतना ही होता है। जितना मोटा स्वेटर होएगा वो ठंडी हवा बेधेगी नहीं शरीर में, बाहर की ठंडी हवा शरीर से स्पर्श नहीं होगा, बस ठंडी खत्म। ऐसे ही एक ऐसा स्वेटर पहनो, ऐसा कंबल ओढ़ना होगा विवेक का, कि बाहर की जो प्रतिकूल घटनाएं हैं वो उसको बेध न सके, स्पर्श न कर सके हमारे मन से। यही रास्ता है। कोई हमें गाली ना दे, कोई हमारी निंदा ना करे, कोई हमारा अपमान ना करे, कोई चीज़ बिगड़े ना, परिवार में किसी की मौत ना हो, ये संभव कहाँ है? इसे रोकोगे कैसे? प्रकृति में घटनाएं घटती है। देखो अभी यहाँ पर 10 दिन से वर्षा बंद, हिमाचल तबाह है, इतनी बाढ़ आई है इस समय, कई लोग मर गए, 500-600 सड़कें बंद है हिमाचल में इस समय बाढ़ के कारण से, टूट गई है, पहाड़ गिरे हुए हैं। क्या रोक पाओगे? क्या रोक पाया? इतनी टेक्नोलॉजी बढ़ गई है, क्या करोगे?
तो न तो हम प्राकृतिक घटनाओं को रोक सकते हैं और न हम किसी मनुष्य द्वारा किए जाने वाले दुर्व्यवहार को रोक सकते हैं। बचा सकते हैं अपने आप को दुखी होने से। थोड़ा सहनशक्ति बढ़ानी होगी, सहनशीलता को बढ़ाना होगा। सहनम सर्व दुखानाम अप्रतिपार पूर्वकम चिंता विलाप रहितम साति दीक्षा निगद्यते। विवेक चूड़ामणि में स्वामी शंकराचार्य कहते हैं, सहनम सर्व दुखानाम, सभी प्रकार के दुखों को सहन करना है। कैसे? चिंता विलाप रहितम, चिंता और विलाप से रहित होकर के। चिंता और विलाप ये दो चीजें हैं और दोनों होता है। इसमें एक चीज और है, प्राकृतिक घटनाएं घटी, खूब वर्षा हो गई, आंधी आ गई, ज्वालामुखी फूट पड़ी, भूकंप आ गया, आग लग गई, चीजें तो बिगड़ गई, चिंता होती है, रुलाई आती है, रोते भी हैं आदमी। लेकिन कितना बड़ा बड़ा खूब बाढ़ आ जाए, घर के घर बह जाए, भूकंप आ जाओ, घर के घर नष्ट हो जाए, कुछ हो जाए, बदला किससे लोगे? क्रोध नहीं आएगा। किसान बड़ी मेहनत करता है, तेज बड़ी मेहनत, फसल लहलहा रही है, पककर तैयार है, आग लग गई, बिजली गिर गई, आग लग गई, मुकदमा किसे दायर करोगे? किसे बदला लोगे? किसके लिए पंचायत करोगे? खूब जम के बरसात हो गई, तैयार फसल बर्बाद हो गई, गुस्सा किस पर करोगे? वहां सहना होता है। रोते भी हैं लेकिन सहना होता है, मन मार करके सहना होता है। कहीं मुकदमा नहीं दायर कर सकते, न गाली दे सकते हैं, न लाठी बंदूक तीर तलवार, कुछ काम नहीं आने वाला होगा। यही बात यदि हम मनुष्यों प्राणियों के लिए कर लें तो बाढ़ से या आग से आपके खेत की फसल पूरी की पूरी बर्बाद हो गई, आप मन मार करके सहन कर लेते, चुप हो जाते हो, कुछ नहीं करते। लेकिन आपके खेत की फसल से कोई एक व्यक्ति आधा बोझा भी काट कर ले जाता, तब क्या कहते हो? वो गुस्सा, वो मुकदमा, मार पीट, लड़ाई झगड़ा।
थोड़ा सहन कर लेते, ना समय बिगड़ता, ना धन की बर्बादी होती, ना व्यवहार बिगड़ता। ठीक है, जरूरत रही होगी, आधा बोझा ही ले गया ना, कुछ नहीं हुआ। जब वहाँ सहन कर सकते, पूरी फसल बर्बाद हो गई, वहाँ तो सहन कर लिए, तो आधी फसल, आधे बोझे फसल के लिए तैयार तो सहन नहीं कर सकते। अप्रतिकार पूर्वकम, इसलिए कहते स्वामी जी, प्रतिक्रिया रहित। इसके लिए आवश्यकता है विवेक की, धैर्य की। वेदों में जहां पर उस समय के अस्त्र जो औजार हथियार थे उनका वर्णन आया हुआ है, वहां पर बताया गया है ऐसा ऐसा ये है ये है। फिर उसी के अंत में एक मंत्र के आखिर में कहा गया है, ब्रह्म वर्म ममांतरम, मेरे भीतर का वर्म, वर्म अर्थात कवच, समझ लो आज की भाषा में बुलेट प्रूफ जैकेट। जैसे पहले जमाने में राजा लोग जब जाते थे लड़ाई झगड़ा के लिए, तो बंदूक नहीं थी, बम नहीं थे, टैंक आदि नहीं थे, तब क्या होता था, हाथी पर घोड़े पर बैठते थे, पैदल लड़ते थे, तो लोहे का बख्तर पहनते थे। यहाँ सिर पर लोहे की टोपी और लोहे का बख्तर, ताकि तीर तलवार भाला शरीर में बेध ना सके। वही वर्म है, कवच। तो ये जो वर्म है कवच, चाहे लोहे का बख्तर पहनो, बुलेट प्रूफ जैकेट पहन लो, इससे आपके शरीर की रक्षा होगी, आपके मन की रक्षा तो नहीं होगी ना। बाहर के दुख से हम बच नहीं पाएंगे। इसलिए ऋषि कहते हैं ब्रह्म वर्म ममांतरम, मेरे अंतर, मेरे मन का वर्म क्या है? ब्रह्म। ब्रह्म के बहुत सारे अर्थ होते हैं। वेद मंत्रों को भी ब्रह्म कहा गया है, और उसे ब्रह्म का अर्थ होता है बड़ा, श्रेष्ठ। आग को भी ब्रह्म कहा जाता है। ब्रह्म तो परमात्मा को भी कहते हैं, पर ब्रह्म। यहां ब्रह्म है ज्ञान, विवेक। ज्ञान का कवच पहन लें, समझदारी का कवच पहन लें, फिर बड़ी से बड़ी परिस्थिति परेशान नहीं करेगी। जीवन में कैसी कैसी घटनाएं घटित होंगी कहा नहीं जा सकता।
उनको हम रोक नहीं सकते, लेकिन दुखी होने से अपने को रोक सकते हैं। और ये भी होगा। निंदा आदमी को दुख क्यों देती है? अपमान दुख क्यों देता है? घाटा दुख क्यों देता है? निंदा से, अपमान से, घाटा से दुख क्यों होता है? क्यों हम दुख मानते हैं? और इस दुख से बचना है तो क्या क्या करना होगा हमको? वस्तुतः निंदा दुख नहीं देती, अपमान दुख नहीं देता, तो निंदा में दुख क्यों होता है? प्रशंसा सुनने में जितना आनंद मानोगे, निंदा में उतना दुख सहन करोगे। कोई जब प्रशंसा करता है आपकी, कितने खुश हो जाते हो। तो कोई आपकी प्रशंसा कर रहा है, जितना खुश होगे, निंदा सुनने पर उतना दुखी होना पड़ेगा। ये नियम है, याद रखना। सम्मान मिलने पर, खूब स्वागत सत्कार होने पर जितना आनंद मानोगे, खुश होगे, उछलोगे, अपमान होने पर उतना रोना पड़ेगा। अपमान के दुख से बचना चाहते हो तो सम्मान पर उछलना बंद करो। सम्मान पाने लायक काम करो, लेकिन सम्मान पाकर के उछलो मत, अहंकार मत करो, मैंने ऐसा किया तो ये मुझे मिलेगा, बस वह दुख का कारण बनेगा। लाभ हो जाने पर जितना उछलोगे, घाटा होने पर उतना माथा पकड़ करके बैठ करके रोओगे। लेकिन ये चीज़ हम चाहते हैं खूब हमारे लोग प्रशंसा करें, हमारा सम्मान करें, स्वागत सत्कार करें, खूब लाभ ही लाभ होता रहे। कहाँ जीवन में होगा भाई ऐसे? कितना हो सकता है? सब कुछ होगा, हर परिस्थिति से गुजरना होगा। इसलिए विवेक, दुख संयोग वियोगम योग संगीतम जो कहा था, समभाव में जियो, काम अच्छा करो, जीवन अच्छा जियो, व्यवहार अच्छा करो, प्रशंसा पाने की भूख खत्म कर दो, सम्मान पाने की भूख खत्म करो, अपने को बड़ा मानना बंद करो, बड़ा काम करो। बड़ा काम करने से बड़ा हो जाओगे। मानो मत अपने को, दूसरे लोग मानते हैं, मानने दो। समभाव में इस संदर्भ में एक कहानी कहा करता हूँ, कैसे विवेक रखना है, घाटा होने पर मुनाफा होने पर सब में ये बात आएगी। एक आदमी एक सेठ के यहाँ काम करता था, बड़ा ईमानदार, कर्मठ, कार्यकुशल, विनम्र। उसकी कार्यकुशलता, उसकी कर्मठता, विनम्रता, ईमानदारी से सेठ के पूरा परिवार और अन्य जो वर्कर्स थे उनके यहाँ सब बड़े खुश रहते थे, कोई शिकायत नहीं। अब ऐसे आदमी से तो सब लोग खुश रहेंगे। काफी दिन बीत गए काम करते करते। एक दिन वह आदमी बिना सूचना दिए काम पर नहीं आया। अब आप लोग जानते होंगे, जो आदमी किसी ऑफिस में जो काम कर रहा है सब लोग उस पर डिपेंड रहते हैं, भाई ये आदमी है काम को संभाल लेंगे, संभालते हैं। यदि पूर्व सूचना दे दे तो उसके लिए वैकल्पिक व्यवस्था कर ली जाती है। अब बिना सूचना दिए यदि ना आए तब थोड़ा सा अड़चन तो आएगी, आदमी काम पर नहीं आया, थोड़ा सा काम रुका, लेकिन व्यवस्था कर ली गई, काम निकल गया। सेठ ने सोचा कि आदमी मेरे यहाँ बहुत दिनों से काम कर रहा है और इतना ईमानदार और कर्मठ आदमी तो कोई है ही नहीं मेरे यहाँ, मुझे इस आदमी की तनख्वाह को बढ़ा देना चाहिए था। आज तक तनख्वाह मैंने बढ़ाई नहीं इसकी। ऐसा सोचकर सेठ ने उसकी तनख्वाह बढ़ा दी। 2-3 दिन के पश्चात वो आदमी आया और अपना काम करने लग गया। वह महीना पूरा हुआ, अगले महीने की पहले तारीख को तनख्वाह मिली तो बढ़ी हुई तनख्वाह मिली। आदमी गिना, देखा पैसा ज़्यादा है, समझ गया तनख्वाह बढ़ी हुई, चुपचाप जेब में रख लिया, चला गया। कुछ नहीं कहा, सेठ जी आपने बड़ा अच्छा काम किया, मुझे पैसे का आवश्यकता थी, धन्यवाद नहीं दिया, खुश भी नहीं हुआ। ऐसा चेहरे में कोई बड़ी खुशी की बात हो गई, चलो अब ज़्यादा पैसा मिल गया, कुछ नहीं, चुपचाप गिना रख लिया, चला गया, काम करता रहा। कुछ महीने के पश्चात फिर एक दिन अचानक काम पर नहीं आया।
सेठ को लगा कि आदमी तो बढ़िया है, शिकायत का अवसर नहीं देता, लेकिन अचानक काम पर नहीं आता। एक दो दिन पहले बता देते तो कितना बढ़िया हो जाए। जब अचानक काम पर नहीं आया तो सेठ थोड़ा नाराज हुआ और नाराज होकर के तनख्वाह घटाकर उतना ही कर दिया जितनी तनख्वाह पहले थी। दो तीन दिन के पश्चात आदमी आया, काम करने लगा। वो महीना पूरा हुआ, तनख्वाह मिली तो घटी हुई, कम पैसा मिला, गिना रख लिया, चुपचाप जाने लगा। कोई शिकायत पूछा भी नहीं थी सेठ जी क्या गलती हो गई कि आपने पैसा कम दिया, तनख्वाह कम घटा दी। और चेहरे में भी कोई उदासी, कोई दुख नहीं, बिल्कुल शांत जाने लगा। तो सेठ ने सोचा कि कैसा आदमी है, तनख्वाह बढ़ा दिया तो खुश नहीं हुआ, आभार भी नहीं, धन्यवाद भी नहीं दिया, तनख्वाह घटाया तो दुखी भी नहीं हुआ, शिकायत भी नहीं करता, पूछता भी नहीं है, आखिर बात क्या, कैसा आदमी है ये। सेठ ने कहा भाई रुको भाई रुको, सुनो। कि सेठ जी क्या बात है कि तुम आदमी कैसे हो, कि क्या बात हो गई? जब मैं तुम्हारी तनख्वाह बढ़ाई थी तब तुम खुश नहीं हुए थे, धन्यवाद भी नहीं दिए, आभार भी नहीं माने। अभी तनख्वाह घटा दी तब मैं देखता हूँ तुम्हारे चेहरे पर कोई दुख का लक्षण ही नहीं, कोई शिकायत का भाव ही नहीं है, तुम पूछते भी नहीं हो, आखिर बात क्या है? सेठ जी इसमें बात की बात क्या है, इसमें आभार मानने की या शिकायत करने की बात क्या है? तो सेठ ने कहा आखिर बात क्या? देखिए सेठ जी, जब पहली बार मैं काम पर नहीं आया था तो मेरे यहाँ बेटा पैदा हुआ था, खुशी थी, काम बढ़ गया था, इसलिए काम पर नहीं आया था। और उस समय आपने तनख्वाह बढ़ा दी थी, तो मैंने सोचा बेटा अपने हिस्से का लेकर आया हुआ, आखिर बेटा बढ़ा तो खर्चा बढ़ जाएगा ना, तो मैंने सोचा कि बेटा अपने हिस्से का लेकर के आया हुआ है, आभार मानने की क्या बात थी, बेटा को जो खर्चा था वो आपने बढ़ा दिया था, आभार। और अभी जब मैं दोबारा काम पर नहीं आया तो मेरी माँ की मौत हो गई थी, आपने तनख्वाह घटा दिया, तो मैंने सोचा माँ अपने हिस्से का लेकर चली गई, उसमें जो खर्चा सब बात खत्म, इसमें कौन लेना देना है। एक कहानी कह सकते हो, लेकिन जीवन जीने का तरीका है। यदि ये सोच लोगे तो उछलना बंद हो जाएगा और रोना भी बंद हो जाएगा। यही है विवेक, दुख से बचने का रास्ता। मैंने कहा है, बार बार कह रहा हूं, न परिस्थिति को हम बदल सकते हैं, न घटना को रोक सकते हैं, न किसी को गाली देने निंदा करने से रोक सकते हैं। कहाँ कहाँ लड़ोगे, किस किस को?
कितना कितना रो करके क्या करोगे? शांत रहना सीखना होगा। और ऐसा नहीं है, ऐसी घटनाएं घटित होती हैं। चूंकि बात अपनी है इसलिए प्रशंसा वाली बात हो जाती है, लेकिन कैसे जिया जा सकता है ये रास्ता है। सन 81 की बात होगी, गुरुदेव जी के साथ हम लोग काठमांडू से कलकत्ता आए थे। कलकत्ता में धर्मतला मैदान है, बहुत बड़ा मैदान अभी भी है। वहाँ प्रत्येक रविवार को सत्संग होता था। अभी भी चलता है कैरपंथियों का ही, बाकी सबको बंद हो गया, कैरपंथियों चलता, बहुत छोटा रूप हो गया अब। पहले बड़ी भीड़ होती थी, कई कई के मत पंथ वालों का वहाँ सत्संग होता था। रविवार का दिन था, कैरपंथियों की सभा लगी हुई थी। गुरुदेव जी पहुँचे, एक कुर्सी रख दी गई, बैठ गए। एक प्रवक्ता बोल रहे थे, उन्होंने अपनी बात पूरी की, एक दूसरे प्रवक्ता को दिया। एक षड्यंत्र था, एक साधु कहलाने वाला खड़ा हुआ बोलने के लिए। जहां मैं बैठा हूं, समझ लो यहाँ गुरुदेव जी बैठे हैं, जहां साहब बैठे हैं वहां पर वो प्रवक्ता खड़े हो माइक लेकर के बोल रहे थे। 2-3 हजार की भीड़ रही होगी कम से कम। और सभा में बहुत सारे लोग गुरुदेव जी के शिष्य थे, गुरुदेव जी से दीक्षित थे। आधा घंटा तक वो प्रवक्ता सिर्फ गुरुदेव जी को गाली देते रहे, केवल गाली निंदा के अलावा कुछ नहीं था उसमें। गुरुदेव जी चुपचाप बैठे रहे, जैसे कुछ हो ही नहीं रहा है। अंत उसको चुप करवाया गया, गुरुदेव जी को माइक दिया गया। पौन घंटा के लगभग गुरुदेव जी ज्ञान विवेक विचार की बात कहे तो उसके बारे में कुछ कहा नहीं, जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। यही है विवेक। और हम आप क्या करते हैं, जानते समझते हैं, क्षुब्ध हो जाते हैं, लड़ने लग जाते हैं। ये लड़ना हमारी कमजोरी है। जितना कमजोरी होगी उतना हम दुखी होंगे, उतना हम लड़ेंगे। न पूजा काम आएगी, न भक्ति काम आएगी, न सत्संग काम आएगा, न ये साधु का कपड़ा काम आएगा। सहना होगा। धैर्य, जितना धैर्य रखेंगे उतनी शांत रहेगी, फिर बाहर की परिस्थिति दुखी नहीं कर पाएगी। लेकिन हमारे पास धीरज है ही नहीं ना, तत्काल हम ईंट का जवाब पत्थर से देना शुरू कर देते हैं, मामला और बिगड़ जाता है। सहनशील जितना धैर्य रखेंगे उतनी सहनशीलता बढ़ेगी, जितनी सहनशीलता रखेंगे उतना धैर्य बढ़ेगा, और उतना ही हम दुखों से अपने आप को बचा सकेंगे। और धैर्य की जब बात आती है तब वो उदाहरण मुझे याद आता है, किसी ने लिखा है, बहुत बढ़िया लिखा है, हम सब के लिए अत्यंत कल्याणकारी है। धैर्य, पेशेंस को हिंदी में सब्र भी कहते हैं। सब्र के दो अर्थ होते हैं, संतोष और धैर्य। सहनशीलता भी इसमें आ जाती है। तो कोई भी परिस्थिति हो, कैसी भी अच्छी बुरी परिस्थिति हो, हमें सब्र रखना सीखना होगा। और दुख से बचना है तो सब्र रखना सीखना होगा। अब उद्वेलित होना है तो इससे बचना है तो सब्र रखना सीखना होगा। हर बात में सब्र रखना होगा। विद्वान लेखक ने कहा है, जो व्यक्ति हर परिस्थिति में, चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, जो व्यक्ति हर परिस्थिति में सब्र रखना सीख लेता है, सब्र कर रखते रखते एक दिन वह व्यक्ति सबरी बन जाता है। और जो सबरी बन जाता है उसे भगवान खोजना नहीं पड़ता, उसे खोते खोते भगवान उसके पास पहुंच जाता है। रामायण की कहानी क्या बताती है? सबरी गई थी राम के पास कि रामा से सबरी के पास। यह है दुख से बचने की कला। हर विवेक, विवेक जब होगा तब सब्र आएगा, समझदारी होगी तब सब्र आएगा, सहनशीलता होगी तब सब्र आएगा। जितना सब्र रखोगे, विवेक रखोगे, कोई परिस्थिति आपको दुख से प्रभावित नहीं कर पाएगी। फिर अपने आप पूरी जिंदगी हम बड़ी शांति से, आनंद से व्यतीत कर सकेंगे। तो जैसे शरीर में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हम लोग क्या क्या करते रहे कोरोना पीरियड में, क्या क्या खाते पीते, कितनी सावधानी रखते रहे। एक बात और, कोरोना पीरियड में कहा जा रहा था 2 गज दूरी, मास्क है जरूरी। कोरोना पीड़ित व्यक्ति से 2 गज दूरी बनाकर रखनी होती है। ठीक ऐसे ही जो व्यक्ति आपके सामने बराबर दूसरे की निंदा बुराई करता रहता है, उसे जिंदगी भर दूरी बनाकर रखनी होगी। कोरोना तो शरीर को मारेगा, अब बराबर निंदा बुराई की बात सुनते रहोगे ना तो पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, अब आगे जीवन भी बर्बाद हो जाएगा। इसलिए विवेक रखो, किसी निंदा बुराई तो सुनो ही मत। वह आपकी निंदा बुराई कर रहा है, हमारी निंदा बुराई कर रहा है, तो सहनशीलता के ढाल पर, विवेक के ढाल पर उसको सहन कर लेना होगा। फिर कभी भी मन दुखी नहीं होगा। और दुखी नहीं होना यही हमारी विजय है। आगे चर्चा कभी अन्य दिनों पर होगी, लेकिन अंतिम में एक बात कह देता हूं। बड़ी से बड़ी परिस्थिति यानी प्रतिकूल से प्रतिकूल परिस्थिति आ जाने पर, बड़े से बड़ा घाटा हो जाने पर, प्रिय से प्रिय व्यक्ति की मृत्यु हो जाने पर जो विचलित नहीं होता, पीड़ित और दुखी नहीं होता, वही भगत है, वही पुजारी है, वही सत्संगी है, वही धार्मिक है, वही साधक है, वही साधु है, वही महात्मा और वही संत है। बाकी सब दिखावा है। थोड़ी बात कड़वी है। दुख आना और ये परीक्षा की घड़ी है। अब पास होते हैं या फेल होते हैं? रोने लग गए, फेल हो गए। कोई धर्म वरम का कोई साधना ध्यान विवेक साधु का वेश काम नहीं आएगा। शांत रह गए, पास हो गए। सारे धर्म कर्म सत्संग भक्ति ध्यान साधना सब सफल हो गए। अब पास होना या फेल होना है अपनी समझ पर निर्भर है। इसलिए दुख प्रतिरोधक क्षमता, विवेक, SAMATA भाव, सहनशीलता और धैर्य, इसको विकसित करते चले। जिंदगी भर हम मन के दुखों से अपने को बचाकर रख सकते हैं। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम।
अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम मनूपम।